नमस्कार साथियों, मैं वेद Prakash आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम जो 2019 में पेपर हुआ था उस पेपर को आज इस वीडियो में पूरा सॉल्व करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से। निर्देश दे रखा है इसमें 1 से लेकर 30 तक के उत्तर देने के लिए सही सबसे उपयुक्त विकल्प चुनना है आपको। क्वेश्चन नंबर पहला है, नूर विद्यालय में अपना लंच बॉक्स लाना भूल गई तथा यह कहते हुए तान्या से उसका लंच साझा करने के लिए कहा, तुम्हें आज अपना लंच मेरे साथ साझा करना चाहिए क्योंकि कल मैंने तुम्हारे साथ अपना लंच साझा किया था। लॉरेंस कोलबर्ग ने नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार नूर का कथन, ये खाली स्थान दे रखा है, अभिविन्यास प्रारूप को फिर खाली स्थान दे रखा है, अवस्था पर दर्शाता है। यानी इन दोनों खाली स्थान की जगह पे पहले और दूसरे खाली स्थान की जगह क्या आएगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा यानी आदान प्रदान, यहाँ पर आएगा आदान प्रदान और परंपरागत, यानी यहाँ पर आएगा परंपरागत, ये सही हो जाएगा। लॉरेंस कोलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार नूर का कथन आदान प्रदान अभिविन्यास प्रारूप को परंपरागत अवस्था पर दर्शाता है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, साथियों अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, समाज में विभिन्न लिंगों के लिए उपयुक्त मानी जाने वाली प्रारूप विशेषताओं के बारे में जन सामान्य की अवधारणाओं को क्या कहते हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, जेंडर रूढ़िवादिताएं। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, हाल ही में पाठ्यचर्या में ऐसी कहानी को शामिल करने के लिए विवेकशील प्रयास किया गया है जिसमें पिता घर के कार्यों में लगा रहता है और माता साहसी गतिविधियों को करती है। यह कदम किस लिए महत्वपूर्ण है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इसमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, यह जेंडर रूढ़िवादिता को समाप्त करता है। क्वेश्चन नंबर चौथा, वाइगोत्स्की के अनुसार जब एक वयस्क बच्चे के निष्पादन के वर्तमान स्तर को सहयोग द्वारा विस्तारित करता है तो इसे क्या कहते हैं? चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाने वाला है यानी ऑप्शन नंबर तीसरा, पाठ एवं ढांचा। क्वेश्चन नंबर पांचवा है, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार परिकल्पिक निगमात्मक तर्क किस अवधि में विकसित होता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, अमूर्त सक्रियात्मक अवस्था। क्वेश्चन नंबर 6 में ये खाली स्थान भरना है। के अनुसार बच्चों के चिंतन के बारे में सामाजिक प्रक्रियाओं तथा सांस्कृतिक संदर्भों के प्रभाव को समझना आवश्यक है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, खाली स्थान पर क्या आएगा? खाली स्थान पर आ जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, लेव वाइगोत्स्की। क्वेश्चन नंबर 7, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से निहितार्थ निकालते हुए एक ग्रेड 6 से 8 के शिक्षक को अपनी कक्षा में क्या करना चाहिए? चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से कौन सा सही आंसर हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, क्वेश्चन नंबर 8 है, हावर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार तार्किक गणितीय बुद्धि वाले एक व्यक्ति की क्या विशेषताएं हो सकती हैं? चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा? इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, पैटर्न को खोजने की एवं तर्क की लंबी श्रृंखला को हल करने की क्षमता और संवेदनशीलता। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 दे रखा है, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा बच्चे आदतों, कौशलों, मूल्यों तथा अभिप्रेरणा को विकसित करते हैं और जो उन्हें समाज का जिम्मेदार एवं क्रियाशील सदस्य बनाती है, उसे क्या कहते हैं? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1, समाजीकरण। क्वेश्चन नंबर 10 में क्या पूछा है, मानव विकास के संदर्भ में आनुवांशिकता तथा पर्यावरण की भूमिका के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, आनुवांशिकता एवं पर्यावरण दोनों दोनों एक जटिल पारस्परिक क्रिया के रूप में मानव विकास को प्रभावित करते हैं। क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 11 है, एक प्रगतिशील कक्षा में, चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विद्यार्थी के द्वारा ज्ञान की संरचना की जाती है। क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12 दे रखा है, सतत एवं समग्र मूल्यांकन में क्या शामिल है? सतत एवं समग्र मूल्यांकन में क्या शामिल है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, विविध प्रकार की रणनीतियों तथा रणनीतियों का प्रयोग करते हुए दोनों संरचनात्मक एवं संकलनात्मक आकलन का प्रयोग करना। अगला क्वेश्चन नंबर 13 में पूछा गया है, आपकी कक्षा के एक विद्यार्थी को विभिन्न स्रोतों से बार बार यह बताया गया है कि उसके सामाजिक वर्ग के लोग शैक्षिक क्षेत्र में निम्न स्तरीय प्रदर्शन करते हैं। इस रूढ़िवादिता एवं परिणामिक रूढ़िवादी आशंका के प्रभाव को कम करने के लिए एक शिक्षक को क्या पहल करना चाहिए? चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर चौथा, विभिन्न सामाजिक वर्गों के रोल मॉडल से संबंधित कहानियों एवं उदाहरणों को प्रस्तुत करना चाहिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, एक समावेशी कक्षा में शिक्षकों को क्या करना चाहिए? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा, एक शिक्षक को यह विश्वास करना चाहिए कि प्रत्येक बच्चे में अपनी योग्यता एवं शक्ति के अनुसार सीखने की क्षमता है। क्वेश्चन नंबर 15 में पूछा गया है, एक विद्यार्थी कक्षा में निम्नलिखित लक्षण प्रदर्शित करता है। पढ़ने के प्रति चिंता, शब्दों या अक्षरों को पहचानने में कठिनाई, निम्न स्तरीय शब्दावली कौशल, पढ़ने पहले पढ़े हुए पाठ को समझने या याद करने में कठिनाई। ये किसके सूचक हैं? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर तीसरा, अधिगम अशक्तता वाले विद्यार्थियों के लिए। क्वेश्चन नंबर 16 में पूछा गया है, एक शिक्षक एक समावेशी कक्षा में विशेष योग्यता वर्ग वाले अधिकर्मकर्ताओं की आवश्यकताओं को किस प्रकार से बता सकता है, संबोधित कर सकता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर चौथा, प्रत्येक विद्यार्थी की अधिगम के सशक्त पक्षों एवं कमजोरियों के विश्लेषण के आधार पर विशिष्ट अधिगम उद्देश्यों को विकसित करना। क्वेश्चन नंबर 17, क्वेश्चन नंबर 17 में पूछा गया है, एक शिक्षिका अपनी कक्षा में सृजनात्मक विद्यार्थियों को किस प्रकार से प्रोत्साहित कर सकती है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, अनेक परिक्षेपों को प्रोत्साहित करने के तथा मूल विचारों को महत्व देकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित में से कौन सा कारक कक्षा में सार्थक अधिगम का पक्ष लेता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चौथा, विषय वस्तु तथा बच्चों के संपूर्ण कुशल क्षेम एवं अधिगम के प्रति सच्चा सरोकार रखना। क्वेश्चन नंबर 19 में पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावशाली समस्या समाधान रणनीति का एक उदाहरण है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर चौथा, साधन साध्य विश्लेषण सदस्य समस्या को अनेक उपलक्ष्यों को विभाजित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 में पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण अधिगम के लिए एक प्रभावशाली शिक्षण प्रणाली नहीं है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, दिए गए ज्ञान को दोहराने पर ध्यान केंद्रित करना। साथियों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, शिक्षक कक्षा में पढ़ने में ध्यान न देने वाले बच्चों से किस प्रकार का बर्ताव कर सकते हैं? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर छांटना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, उनसे बात करके तथा उनकी अरुचि का कारण जानने को कोशिश करके।
जानने की कोशिश करेगा। इसका ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 है, संरचनावादी उपागम बताता है कि खालिस्तान वर्णना है ज्ञान की संरचना के लिए अत्यंत आवश्यक है। यानी खाली स्थान पर हमें क्या आएगा, चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, विद्यार्थी का पूर्व ज्ञान। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 में पूछा गया है, बच्चे अनेक घटनाओं के बारे में सहजानुभूत सिद्धांत की संरचना करते हैं, इस पृष्ठभूमि में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर छांटना है। इसका सही आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर पहला, संवाद के द्वारा बच्चों की इन अवधारणाओं को चुनौती देनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, संज्ञान एवं संवेग के बीच किस प्रकार संबंध होता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, द्विदिशीय दोनों के बीच एक गतिशील पारस्परिक क्रिया होती है। क्वेश्चन नंबर 25, निम्नलिखित में से कौन से कारण अधिगम को प्रभावित करते हैं। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, यानी विद्यार्थी की अभिरुचिता, विद्यार्थी का संवेगात्मक स्वास्थ्य और आपकी शिक्षा शास्त्रीय रणनीतियाँ, और चौथा विद्यार्थी का सामाजिक एवं सांस्कृतिक संदर्भ, यानी चारों अधिगम के प्रभावित करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26, निम्नलिखित में से क्या ज्ञान के सार्थक संरचना की प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण पहलू है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा। इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, सामाजिक पारस्परिक क्रियाएं। क्वेश्चन नंबर 27, जब विद्यार्थी पुरस्कार पाने की इच्छा से बार बार किसी गतिविधि को करने का निर्णय लेता है, जैसे कि एक प्रयोग का नियोजन एवं संचालन करना जो कि प्रत्यक्ष रूप से उस गतिविधि से संबंधित नहीं है, जैसा कि एक स्टार व बैज प्राप्त करना, ऐसी स्थिति में क्या संभावना उत्पन्न होती है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर छांटना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, अधिगम के प्रति भौतिकवादी अभिवृद्धि का विकास। क्वेश्चन नंबर 28, 28 दे रखा है, बाल्यावस्था की अवधारणा से क्या अभिप्राय है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर छांटना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, समकालीन सामाजिक संरचनावादी मनोवैज्ञानिक के अनुसार यह एक सामाजिक संरचना है। क्वेश्चन नंबर 29 है, निम्नलिखित में से कौन सी मध्य अवस्था की विशेषता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर छांटना है। सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 29 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, बच्चे तार्किक एवं मूर्त रूप से सोचना प्रारंभ कर देते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, परिवार एवं पास पड़ोस बच्चों के समाजीकरण की। चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से क्या सही आंसर होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, प्राथमिक एजेंसियों हैं। क्वेश्चन नंबर 31, महत्वपूर्ण तथ्य दे रखा है, विद्यार्थियों को 31 से 90 या भाग सेकंड गणित और विज्ञान और थर्ड सामाजिक विज्ञान अध्ययन से संबंधित है। तो इसमें आज हम पढ़ने वाले हैं 30 से 90 तक भाग सेकंड में गणित और विज्ञान, मैथ और साइंस। इन सभी क्वेश्चनों में मैथ के मैं सिर्फ आंसर बताता जाऊंगा और जो हम नेक्स्ट वीडियो डालेंगे उनमें मैं सभी का सॉल्यूशन भी बताऊंगा। <coughs> सॉरी। क्वेश्चन नंबर 31 है, पूर्णांकों फर्स्ट 1 से लेकर 100 तक के मध्य अभाज्य युग्मों की संख्या क्या है? यानी 1 से लेकर 100 तक के अभाज्य युग्म पूछे हैं, इसमें अभाज्य युग्म होंगे 7। ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 32 है, 32 में ये सवाल दे रखा है, इसमें सी प्राकृतिक संख्याओं को तो इसका मान ज्ञात करना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा। क्वेश्चन नंबर 33 है, ये सवाल दे रखा है, माना कि एक्स एक वह सबसे छोटी संख्या है कि जिसे 8 इतने से भाग देने पर प्रत्येक शब्दों में 5 शेष रहता है, एक्स का अंकों का मान ज्ञात कीजिए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34, 34 का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा।
क्वेश्चन नंबर 35 का सही आंसर क्या होगा? 35 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। क्वेश्चन नंबर 36 टोकरी वाला क्वेश्चन है, 36 का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 38, 38 का सही आंसर क्या होगा? 37 का क्वेश्चन नंबर 37 का सही आंसर क्या होगा? 37 का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 38, 38 का सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 38 का सही आंसर क्या होगा? 38 का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 39, 39 का सही आंसर क्या होगा? 39 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40, 40 का सही आंसर क्या होगा? 40 का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 41, 41 का सही आंसर क्या होगा? 41 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। क्वेश्चन नंबर 42, 42 का सही आंसर क्या होगा? 42 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। 43, क्वेश्चन नंबर 43 का सही आंसर क्या होगा? 43 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। क्वेश्चन नंबर 44, 44 का सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 44 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा। क्वेश्चन नंबर 45, 45 का सही आंसर क्या होगा? 45 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। क्वेश्चन नंबर 46, 46 का सही आंसर क्या होगा? 46 का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 47, 47 का ऑप्शन नंबर तीसरा सही होगा। क्वेश्चन नंबर 48, 48 का कौन सा सही आंसर हो जाएगा? एक गणितीय प्रमेय है, यानी एक गणितीय प्रमेय है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1। यह कथन जिसे अभिग्रहितियों की तर्कसंगत युक्तियों द्वारा सिद्ध किया गया है। क्वेश्चन नंबर 49, ये आपके गणित के ही सवाल है। 49 का सही आंसर क्या होगा? 49 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला। इसमें पूछा गया है वस्तुओं जो कि एक समान वस्तु के बराबर है वे एक दूसरे के बराबर होंगे। यह अभिगृहीत जो अंकगणित व बीजगणित के आधार हैं दिया है, यानी किसने दिया है? ये दिया है यूक्लिड ने। क्वेश्चन नंबर 50, 50 का सही आंसर क्या होगा? 50 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला।
अब ये आपके विज्ञान से भी संबंधित क्वेश्चन आ गए हैं। किस विधि से यह सिद्ध किया जा सकता है कि दो सम संख्याओं का योग सदैव सम होता है? ये भी विज्ञान का सॉरी गणित का क्वेश्चन है। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, यानी प्रत्यक्ष उपपत्ति से। क्वेश्चन नंबर 52, 52 का सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 52 का सही आंसर हो जाएगा पहला, ABDE। Question number 53, 53 का सही आंसर क्या होगा? 53 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा। क्वेश्चन नंबर 54, 54 का सही आंसर क्या होगा? 54 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। क्वेश्चन नंबर 55, 55 का सही आंसर क्या होगा? 55 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। क्वेश्चन नंबर 56, 56 में का सही आंसर क्या होगा? 56 का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 57, 57 का सही आंसर क्या होगा? 57 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। क्वेश्चन नंबर 58, 58 का सही आंसर क्या होगा? 58 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। क्वेश्चन नंबर 59, 59 का सही आंसर क्या होगा? 59 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। क्वेश्चन नंबर 60, 60 का सही आंसर क्या होगा? 60 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला। क्वेश्चन नंबर 61, 61 में सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 61 का सही आंसर क्या होगा? 61 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। क्वेश्चन नंबर 62, 62 का सही आंसर क्या होगा? 62 में पूछा गया निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में बैक्टीरिया जीवाणुओं का उपयोग नहीं होता है? यानी चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा डबल रोटी पकने में। क्वेश्चन नंबर 63, निम्नलिखित में से कौन सा अन्य से भिन्न है? चार ऑप्शन है, यानी ये चारों में से कौन सा भिन्न है? ये है आपका संरक्षण, ऑप्शन नंबर चौथा। क्वेश्चन नंबर 64 दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इसका ऑप्शन नंबर चौथा कथन असत्य है। क्वेश्चन नंबर 65, 65 कणों की साइज यानी आकार के अनुसार कौन सा आरोही क्रम में निरूपित करता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, यानी मृत्तिका, गाद, रेत, बजरी और चट्टान। यह सही क्रम निरूपित करता, आरोही क्रम निरूपित करता है। क्वेश्चन नंबर 66 है, मछली में क्लोम यानी मछली को मत्स्य कहते हैं, क्लोम को कहते हैं गिल का कार्य होता है, यानी गलफड़ों का कार्य क्या होता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, जल में उपस्थित विलेय यानी घुलनशील ऑक्सीजन का अवशोषण करना। क्वेश्चन नंबर 67 है, यदि संयोजन तार नहीं है, यदि संयोजक तार नहीं है तो विद्युत परिपथ को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जा सकता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, ब्लेड। क्वेश्चन नंबर 68 में मंजुला समतल दर्पण में अपने प्रतिबिंब का प्रेक्षण कर रही है, उसकी दर्पण से दूरी 5 मीटर है। यह दर्पण की ओर 1 मीटर चलती है, अब उसकी और दर्पण में बने प्रतिबिंब के बीच की दूरी क्या होगी? चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, यानी 8 मीटर। क्वेश्चन नंबर 69, कोई लोलक 3 सेकंड में 30 दोलन करता है, नीचे दिए गए कथनों में से सही कथन को चुनिए। चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन से सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा। इसका अपवर्त काल 0.1 सेकंड तथा आवृत्ति 10 हर्ट्ज है। क्वेश्चन नंबर 70, गलत कथन पहचानिए, यानी इसमें से गलत कथन छांटना है। गलत कथन क्या होगा? इसका पहला ही गलत हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 71, निम्नलिखित में से असत्य कथन, निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? यानी इसमें से सत्य कथन छांटना है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, केवल बी सत्य कथन है इसमें, यानी ये आपका सत्य कथन है। क्वेश्चन नंबर 72 है, निम्नलिखित में से सही कथन पहचानिए, सही कथन छांटना है, इसका सही ऑप्शन नंबर चौथा सत्य कथन होगा। क्वेश्चन नंबर 73, गलत कथन कौन सा है? इसमें गलत कथन छांटना है, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 74 में कोई बस अपनी यात्रा के पहले 12 मिनट 50 किलोमीटर प्रति आवर्स की चाल से और अगले 18 मिनट 40 किलोमीटर प्रति आवर्स की चाल से चलती है। इस समय की अवधि में बस कुल कितनी दूरी तय कर सकती है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर छांटना है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, यानी 22 किलोमीटर प्रति घंटा। क्वेश्चन नंबर 75, निम्नलिखित में से गलत कथन छांटिए। चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन से गलत कथन आपको छांटना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 76 में पूछा गया है, समतल दर्पणों में बनने वाले प्रतिबिंबों के संबंध में नीचे दिए गए कौन से कथन सत्य हैं? चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, यानी ACD।
ए, सी और डी, ये सत्य कथन है। क्वेश्चन नंबर 77 में पूछा गया निम्नलिखित में से क्या विज्ञान की प्रकृति के संदर्भ में सही नहीं है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, विज्ञान तथ्यों के समुच्चय के समतुल्य है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 78 में पूछा गया है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 के अनुसार अच्छी विज्ञान शिक्षा होनी चाहिए। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, बच्चे के प्रति निष्ठ। क्वेश्चन नंबर 79, एक अच्छी विज्ञान शिक्षा पाठ्यचर्या की निम्नलिखित में से कौन सी वैधता की संतुष्टि क्रियाकलाप और प्रयोग द्वारा होती है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, यानी प्रक्रियात्मक। क्वेश्चन नंबर 80 में अनुकक्षा 8 के बच्चों को शैक्षिक भ्रमण के लिए लेकर जाती है। इस प्रक्रिया क्रियाकलाप के लिए निम्नलिखित में से क्या सबसे अधिक उपयुक्त उद्देश्य हो सकता है? ये आपके विकल्प दे रखे हैं, इनमें से ऑप्शन आपके चार दे रखे हैं, इनमें से चार ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा? इसका ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी ए, बी और सी, यानी तीनों हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 81 में दे रखा है निम्नलिखित में से क्या उच्च प्राथमिक स्तर पर विज्ञान शिक्षा का उद्देश्य नहीं होना चाहिए? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर छांटना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, अवधारणाओं की पाठ्य पुस्तकीय परिभाषाओं पर बल देना। क्वेश्चन नंबर 82, निम्नलिखित में से क्या बच्चों में समालोचनात्मक चिंतन को बढ़ावा दे सकता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर छांटना है। 82 का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 83, एक शिक्षक कक्षा का आरंभ एक दिए गए भोजन के नमूने में मंड का रासायनिक परीक्षण का प्रदर्शन करके करता है। उपयुक्त कथन में रेखांकित शब्द से संबंधित संज्ञानात्मक प्रक्रिया है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर छांटना है। इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, अनुप्रयोग करना। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 84 है, निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि बच्चों में सक्रिय अधिगम का प्रावधान नहीं करती?
प्रावधान नहीं करेगी। इसका सही आंसर क्या होगा? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, कक्षा में व्याख्यान सुनना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 85 है, विज्ञान में निम्नलिखित में से किसके द्वारा सीखने में कमी का पता लगाया जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, यानी ए बी सी, यानी तीनों सही होंगे, ए बी और सी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 86 है, निम्नलिखित में से कौन सा साधन अवलोकन आधारित है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा वर्णन अभिलेख। क्वेश्चन नंबर 87 में पूछा गया है, नीचे दिए गए कथनों में से कौन से कथन सही हैं? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से चार ऑप्शन में से सही आंसर छांटना है। 87 का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, ए और सी दोनों सही होंगे, यानी ए और ये सी या ये दोनों सही होंगे। क्वेश्चन नंबर 88, दिए गए लक्षणों के आधार पर जंतु को पहचानिए। ए दे रखा है लंबा मेरुदंड और बी बहुत सी मांसपेशियां, सी आगे को धकेलने के लिए शरीर अनेक वलयों में मुड़ा। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर छांटना है। इसका सही आंसर हो जाएगा यानी ऑप्शन नंबर पहला सर्प। क्वेश्चन नंबर 89, नीचे दिए गए कौन सा कथन सही नहीं है, यानी असत्य कथन छांटना है। ये इसका साथियों सही ऑप्शन नंबर पहला गलत हो जाएगा, यानी असत्य कथन यही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 90 में मिलान चिन्ह दे रखे हैं, इनमें से सही मिलान करना है। 90 का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी पहले का चौथा, पहले का चौथा और दूसरे का पहला, यानी बी का सेकंड, बी का फर्स्ट, बी का फर्स्ट और सी का सेकंड, सी का सेकंड और डी का थर्ड, डी का ये थर्ड हो जाएगा। ये आपके मिलान चिन्ह हो जाएंगे। अब आ जाते हैं आपके पार्ट थर्ड पे। पार्ट थर्ड में करने वाले हैं हम, यानी 90 यानी 91 से 91 करने वाले हैं हम, हिंदी पार्ट को करेंगे। इसमें जो भी विद्यार्थी हिंदी के हैं तो हिंदी को आप आंसर की चेक कर लीजिए। कहाँ गई हिंदी?
अरे यार हिंदी निकल क्या जल्दी, हाँ इंग्लिश, इंग्लिश के बाद में ये आ गई हिंदी, हाँ ये आ गई हिंदी। हिंदी में साथियों ये आपको 91 से लेकर 120 तक ये भाषा फर्स्ट का विकल्प चुने गए हैं, यानी 91 से 120 और फिर आगे दे रखे होंगे 121 से 150 तक। इसमें गद्यांश पूछा गया है, 91 से लेकर 99 तक आपको क्वेश्चन छांटने हैं। ये गद्यांश आप पढ़ लेना, ये यहाँ से दे रखा है गद्यांश, ये आपको पढ़ना है। मैं इसके सही आंसर बता देता हूँ, यानी 91 में दे रखा है वनस्पति जब सड़ने लगती है तो वातावरण को खाली स्थान दे रखा है, खाली स्थान की जगह पे क्या आएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा कार्बन डाइऑक्साइड। क्वेश्चन नंबर 92, 92 में पौधे और प्राणियों का जीवन एक दूसरे के अस्तित्व के समान आ जाएगा जब हवा में लंबे समय खाली स्थान की जगह पर क्या आएगा? खाली स्थान की जगह पर आएगा ऑप्शन नंबर तीसरा कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का अनुपात समान रहे। क्वेश्चन नंबर 93 है, 93 में वातावरण को विग्रह और समास होगा। वातावरण का विग्रह और समास क्या होगा? वातावरण का विग्रह और समास क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा वातावरण वात का आवरण और तत्पुरुष समास होगा। क्वेश्चन नंबर 94, श्वास और ऑक्सीजन शब्द है। श्वास और ऑक्सीजन शब्द है यानी तत्सम आगत। क्वेश्चन नंबर 95, लंबे समय तक पद व्याकरण की दृष्टि से है। इसका सही आंसर हो जाएगा क्रिया विशेषण। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 96, गद्यांश का मुख्य विषय है। गद्यांश का मुख्य विषय है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का संतुलन। क्वेश्चन नंबर 97, विनायक का अर्थ है विनिमय का अर्थ है विनिमय, विनिमय का अर्थ है, विनिमय का अर्थ है लेन देन, लेन देन करना। क्वेश्चन नंबर 98, हम सांस के साथ, हम सांस के साथ चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, ऑक्सीजन लेते और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99, ऑक्सीजन ग्रहण करने में अधिकांश जीवधारियों का स्वभाव कैसा होता है? इसका यानी मानव की तरह होता है।
क्वेश्चन नंबर 100 से 105 तक बताया गया है कि निम्नलिखित काव्यांशों को, पहले गद्यांश दे रखा है, अब ये काव्यांश दे रखा है। काव्यांशों को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों का ये सबसे उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प को चुनिए। यानी इसमें अब काव्यांश दे रखा है, काव्यांश ये दे रखा है और इसके सही आंसर आपको छांटने हैं। क्वेश्चन दे रखे हैं आपके। 100वां क्वेश्चन है, पेट पीठ दोनों मिलकर हैं एक, इसका कारण क्या हो सकता है? 100 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, कुछ भी भोजन न करना। क्वेश्चन नंबर 101 है, कलेजे के दो टूक करना का आशय है। कलेजे के दो टूक करने का आशय क्या है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, मन को कष्ट पहुंचाना। क्वेश्चन नंबर दूसरा है 102 है, भिखारी अपनी झोली क्यों फैलाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या हुआ? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, भूख मिटाने के लिए कुछ अन्न चाहता है। क्वेश्चन नंबर 103 है, 103 दे रखा है, मुहा शब्द में उपयुक्त चंद्रबिंदु है। चंद्रबिंदु पूछा गया है, इसका सही आंसर हो जाएगा अनुनासिक है। क्वेश्चन नंबर 104 है, काव्यांश से हमारे शब्द में उठने वाला मुख्य भाव है। इसमें भाग है इसका, यानी करुणा उठ रही है इस काव्यांश में। क्वेश्चन नंबर 105 है, वह आता में वह सर्वनाम किसका द्योतक हो सकता है? 105 का ऑप्शन नंबर तीसरा यानी भिक्षुक। क्वेश्चन नंबर 106, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने का उद्देश्य है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर छांटना है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, भाषा की बारीकी और सौंदर्य बोध को सही रूप में समझना। क्वेश्चन नंबर 107 है, ज्ञान से संबंधित अन्य विषयों की समझ का विकास तथा उससे आनंद उठाने की क्षमता का विकास उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने का। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। क्वेश्चन नंबर 108, पढ़ने का उद्देश्य है। पढ़ने का उद्देश्य है यानी ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा पढ़कर समझना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 109 है, कविता में कई बार अभी भी का प्रयोग करके बातें रची गई हैं। खाली स्थान दे रखा है, बिना रुके चलने वाले किसी कार्य का भाव निकल रहा है या नहीं। प्रश्न, फिर खाली स्थान दे रखा है कि वो संकेत करता है, यानी खाली स्थान की जगह पर क्या आएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भाषा की बारीकी, ये खाली स्थान की जगह पर आएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 110, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने में पाठ्य पुस्तक के अतिरिक्त कौन सी संसाधन सामग्री सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर छांटना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, आयु अनुरूप साहित्य। क्वेश्चन नंबर 111 है, गणित, विज्ञान आदि विषयों की कक्षाओं में भी बच्चे भाषा सीखते हैं, यह विचार। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या हुआ? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, पूर्णतः सत्य है। क्वेश्चन नंबर 112, उच्च प्राथमिक स्तर पर पाठ्य पुस्तकों में हिंदी तर भाषा को ही जगह मिलनी चाहिए ताकि बच्चे, चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? यानी पहला, दूसरा और तीसरा, यानी ये सभी चार ऑप्शन सही होंगे। अगला क्वेश्चन 113वां क्वेश्चन है, बच्चे भाषा तब बेहतर सीखते हैं तब, चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या हुआ? यानी भाषा का समृद्ध परिवेश हो। अगला क्वेश्चन है 114, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा आकलन की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इसमें से सही आंसर होगा 114 का पहला, यानी अवलोकन। अगला क्वेश्चन है 115, द्वितीय भाषा की पाठ्यचर्या का एक लक्ष्य है प्राकृतिक भाषा ज्ञान में अर्जित दक्षता के अनुरूप खाली स्थान दे रखा है, खाली स्थान की जगह पर क्या आएगा? दक्षता प्राप्त करता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, खाली स्थान की जगह पर क्या आएगा? ये आएगा आपका बुनियादी, ऑप्शन नंबर चौथा। साथियों अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 116 है, भाषा के विभिन्न कौशलों को खाली स्थान दे रखा है रूप में पढ़ाने की अनुशंसा की जाती है, अनुशंसा की जाती है, यानी खाली स्थान की जगह पर क्या आएगा? खाली स्थान की जगह पर आएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, एकीकृत। क्वेश्चन नंबर 117, 117 दे रखा है, व्याकरण शिक्षण की कौन सी विधि अपेक्षाकृत प्रभावी है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, आगम विधि। क्वेश्चन नंबर 118, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा की पाठ्य पुस्तकों में रक्त और हमारा शरीर पाठ शामिल करने का विचार खालिस्तान, खालिस्तान की जगह पर क्या आएगा? ये जुड़ा है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, हिंदी भाषा की विभिन्न रंगतों। अगला क्वेश्चन है 119वां क्वेश्चन है, त्रिभाषा फार्मूला भाषा की खालिस्तान दे रखा है की चुनौतियों और फिर खालिस्तान को संबोधित करने का प्रयास है। यानी खालिस्तान की जगह पे क्या आएगा? खालिस्तान की जगह पे आएगा ऑप्शन नंबर चौथा, यानी भाषा पहले खालिस्तान की जगह पे आएगा, यहाँ पे आएगा भाषा, और दूसरी खालिस्तान की जगह पे आएगा भाषा स्थिति आ जाएगा, या दूसरी खालिस्तान पे जाएगा अवसरों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 120, लिखने की क्षमता का विकास बोलने, सुनने और पढ़ने की क्षमता की संगति में होना चाहिए, यह विचार। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, पूर्णतः सत्य है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 121वां, ये इंग्लिश दे रखा है, आगे हिंदी दे रखा होगा 121 से, हाँ ये आगे आगे 121 से 150 तक दे रखे हैं, यानी ये दे रखे हैं, ये हिंदी है, इसमें भी गद्यांश दे रखा है एक और, ये गद्यांश देखना, गद्यांश आपको पढ़ना है, इनमें से गद्यांश में से आपको आंसर छांटने हैं। मैं इसके आंसर बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 121 है, 21 में पूछा गया है, धन अपार्जन में संधि करने पर शब्द बनेगा। धन अपार्जन में संधि करने पर अर्थ बनेगा, ये बनेगा धनोपार्जन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 122 है, आज पूरा जीवन दर्शन बदल गया है, उक्त कथन का आशय है। यानी खाली स्थान की जगह पे क्या आएगा? उक्त कथन का आशय है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, आज जीवन के प्रति दृष्टिकोण में बदलाव आ गया है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 123 है, प्राचीन काल में जीवन का वास्तविक लक्ष्य क्या माना गया है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, नैतिक और आध्यात्मिक विकास। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 124 है, जघन्य शब्द का अर्थ नहीं है। जघन्य शब्द का अर्थ नहीं है, यानी चौथा झांग से संबंधित।
अगला क्वेश्चन नंबर 125 है, हमारे मानवीय संबंध पीछे छूटने का कारण है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, धन कमाने की अंधी दौड़। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 126, मानसिक तनाव की व्याधियों का कारण लेखक ने क्या माना है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, किसी भी प्रकार धन कमाने की इच्छा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 127 है, उस शब्द युग्म को पहचानिए जो शेष से भिन्न हो। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, चोरी डकैती। क्वेश्चन नंबर 128 है, किस दौड़ के अंतहीन माना गया है? किस दौड़ को अंतहीन माना गया है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से सही आंसर छांटना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, किसी भी प्रकार धन जोड़ने की। अगला आगे दे रखा है, दूसरा गद्यांश दे रखा है, इसको पढ़ के आपको आंसर छांटना है। गद्यांश आपको दे रखा है, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। पूरा क्या गद्यांश पढ़ने के बाद में आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे और इस गद्यांश में क्वेश्चन आपको छांटने हैं पढ़ के। क्वेश्चन नंबर 129 में पूछा गया है, सुख साधन का विग्रह और समास है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, सुखों का साधन तत्पुरुष समास। क्वेश्चन नंबर 130 है, वह अशिक्षित शिक्षित व्यक्ति से अच्छा है जो। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, दयालु और सच्चरित्र हो। अगला क्वेश्चन नंबर 131, अच्छी शिक्षा को विशेषता नहीं है। अच्छी शिक्षा की विशेषता नहीं है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, अनुत्तरदायी बनाना। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 132, अधिकार और कर्तव्यों के विषय में सुशिक्षित व्यक्ति, यानी चार ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा? चार ऑप्शन में से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, दोनों का बराबर ध्यान रखता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 133, हमारे कुछ अधिकार और कर्तव्य भी हैं, उपयुक्त वाक्य किस प्रकार का है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 134, कौन सा शब्द अन उपसर्ग से नहीं बना है? अनुपसर्ग से नहीं बना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, अनपढ़। क्वेश्चन नंबर 135, मनुष्य तभी सुखी कहा जा सकता है जब, चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन सही आंसर छांटना है आपको। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, उसे आत्मिक ज्ञान हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ से तीनों प्रकार की संज्ञाओं के उदाहरण खोजने के लिए खोजकर लिखिए। अभ्यास प्रश्न खाली स्थान का उदाहरण है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, संदर्भों में व्याकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 137। 137 में पूछा गया है, उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चे की भाषा क्षमता का आकलन करने की दृष्टि से सबसे कमजोर प्रश्न है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, लेखक ने अपने जीवन की किन दो घटनाओं को महत्वपूर्ण बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 138वां क्वेश्चन है, हिंदी भाषा शिक्षक के रूप में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, भाषा की शिक्षा शास्त्रीय समझ। अगला क्वेश्चन है 139वां, भाषा शिक्षण में के संदर्भ में सतत और व्यापक आकलन के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण बिंदु है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, बच्चों की भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन। क्वेश्चन नंबर 140 है, आठवीं कक्षा के मुद्रित पढ़ते समय परेशानी का अनुभव करता है, संभवतः मुदित खालिस्तान से ग्रस्त है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, डिस्लेक्सिया। क्वेश्चन नंबर 141 है, प्रारंभिक स्तर पर हिंदी भाषा की पाठ्य पुस्तक का निर्माण करते समय इस बात का ध्यान रखा जाए कि पाठ खालिस्तान दे रखे हैं, चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर छांटना है आपको। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, कुछ पूर्ण निर्धारित संदेशों को पहुंचाने के उद्देश्य न रखते हों। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 142, बच्चों में पठन के प्रति रुचि जागृत करने के लिए पाठ्य पुस्तकों के अतिरिक्त खालिस्तान दे रखा है सामग्रिक विकास किया जा सकता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन है सेकंड, पूरक। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा की नियमबद्ध प्रवृत्ति को पहचानना और उसका विश्लेषण करना उच्च प्राथमिक स्तर के भाषा शिक्षण का एक खालिस्तान उद्देश्य है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, महत्वपूर्ण। नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा 8 के बच्चों की पठन अवबोधन क्षमता का विकास करने में सहायक है। क्या सहायक है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, क्लोज परीक्षण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों को भाषा विकास की दृष्टि से सबसे कम महत्वपूर्ण है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, क्या सबसे कम महत्वपूर्ण है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, श्रुतलेख। श्रुतलेख। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 146 है, पढ़ने का संबंध खालिस्तान से है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा यानी अर्थ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 147, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा का पाठ्य पुस्तकों में अन्य विषयों के पाठों को स्थान देने का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, हिंदी के पाठ्य पुस्तक समावेशी बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है 148वां, बच्चों में जन्मजात भाषिक क्षमता होती है। इसका एक शिक्षा शास्त्रीय पक्ष यह है कि पर्याप्त अवसर मिलने पर बच्चा, चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन सही आंसर क्या होगा? इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, नई भाषा आसानी से सीखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाणी अस्थायी होती है और खालिस्तान भाषा की तुलना में काफी तेजी से बदलती रहती है। चार ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा? इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, यानी लिखित। खालिस्तान की जगह पर क्या आएगा? लिखित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, पठित सामग्री का तार्किक विश्लेषण करना। साथियों आज के लिए ये पूरा पेपर समाप्त होता है, जिसमें हमने सभी क्वेश्चनों को हल किया है, यानी सभी के ऑप्शन बताए हैं, आप चेक कर सकते हैं। आपके लिए जो आपके 2023 में 22-23 में जो पेपर होगा, यानी अभी पेपर होने वाला है, वह किस टाइप का होगा आप इस पेपर में देख सकते हैं। इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। साथियों अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, इससे आने वाली वीडियो आप तक पहुंच पाएँ। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।